हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप ladies cardigan, ladies half jacket, girls top, frock और कुर्ती पर अप्लाई कर सकती हैं। इन सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन से आप Scalloped Border बना सकती हैं और इस डिज़ाइन को आप ऑल प्रोजेक्ट पर भी अप्लाई कर सकती हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको 12 के मल्टीपल फंदे लेकर 5 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 12 के मल्टीपल देखिए, 12 फंदे गिन लीजिए, फिर से 12, फिर से 12, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके 5 फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और 12 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं उनतीस फंदे, 12 दूनी 24 और उसमें 5 फंदे एक्स्ट्रा। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आप इस तरह से ये नॉर्मल फंदे डाल लीजिए और फंदे आपके हल्के से लूज होने चाहिए। फंदे डालने के बाद डिज़ाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो पहली सिलाई सीधी साइड से इसकी पूरी उल्टी बनेगी। तो धागा अपनी तरफ कीजिए और पूरी सिलाई को इस तरह से उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पहली सिलाई सीधी साइड से इसकी मैंने पूरी उल्टी बना ली है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड। दूसरी सिलाई उल्टी साइड से भी इसकी पूरी उल्टी ही बनेगी। तो आप धागे को अपनी तरफ कीजिए और दूसरी सिलाई को उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, डिजाइन की दो सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बनाकर मैंने कंप्लीट कर ली हैं। तीसरी सिलाई है और सीधी साइड है। तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा कि तीसरी सिलाई इसकी कैसे बनानी है। पहला फंदा स्टिच है, इसे उतारिए या बनाइए। तो देखिए एक और ये दो फंदे उल्टे बनाने के बाद धागे को पीछे करेंगे और एक फंदा ये सीधा बना देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएँगे और लपेट कर इस तरह से ये एक जाली डाल देंगे। अब चार फंदे उल्टे बनाएँगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। अब एक, दो और ये तीन, इन तीन फंदे को इस तरह से एक साथ लेंगे और तीन का एक फंदा ऐसे उल्टा बुन देंगे। अब जैसे चार फंदे ये उल्टे बनाए, इधर भी हम चार फंदे उल्टे बनाएँगे। एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ रहे और इस एक फंदे को ऐसे हम सीधा बुन देंगे। तो ये देखिए, ये वाले तीन फंदे छोड़कर यहाँ तक हमने बारह फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार-बार रिपीट करेंगे। तो देखिए धागे को अपनी तरफ ले आएँगे, लपेट कर एक जाली डाल देंगे और चार फंदे उल्टे बनाएँगे। एक, दो, तीन और ये चार। और तीन फंदे इस तरह से एक साथ लेंगे और तीन का एक कर देंगे। अब फिर से चार फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ़ रहे और इस एक फंदे को यहाँ हम सीधा बुन देंगे। आपके जितने भी फंदे हों, यही बारह बारह फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करते जाना है। लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, धागे को अपनी तरफ़ ले आइए और ये दो फंदे यहाँ उल्टे बना दीजिए। तो तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं, चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है। चौथी सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। इस डिजाइन में उल्टी साइड की सारी सिलाइयाँ उल्टी ही बनेंगी, तो इस सिलाई को मैं उल्टा बुनकर कंप्लीट कर देती हूँ। चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं, पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या बनाइए। तो देखिए एक और ये दो फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ दो फंदे सीधे बनाएँगे, तो देखिए एक और ये दो। अब देखिए धागा अपनी तरफ ले आएँगे और लपेट कर एक जाली डाल देंगे। अब तीन फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। अब यहाँ बीच में फिर से तीन फंदे का एक कर देंगे। तो तीन फंदे एक साथ लेंगे और तीन का एक फंदा उल्टा बना देंगे। ये जो तीन का एक करने से दो फंदे कम होते हैं तो एक जाली से यहाँ बढ़ जाता है और एक हमारा यहाँ पर, तो फंदे हमारे बराबर हो जाते हैं। अब तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ रहे और ये देखिए ये तीन फंदे हम यहाँ सीधे बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। फिर धागे को अपनी तरफ ले आएँगे और डिजाइन को देखिए रिपीट करना है। ऐसे लपेट कर एक जाली डाल देंगे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। अब बीच में तीन फंदे का ये एक कर देंगे। फिर से तीन फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ रहे और लास्ट में देखिए एक और ये दो फंदे सीधे बनाएँगे और लास्ट के फिर दो फंदे उल्टे हो जाएँगे। पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आज ये छठी सिलाई और उल्टी साइड पर, छठी सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए। सातवीं सिलाई है और ये इसकी सीधी साइड है। तो सातवीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए, पहले ये दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो, फिर धागा पीछे करेंगे और अब यहाँ तीन फंदे सीधे हो जाएंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। अब धागे को अपनी तरफ़ ले आएँगे और इस तरह से लपेट कर एक जाली डाल देंगे और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, और बीच में यहाँ फिर से तीन फंदे का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। फिर दो फंदे उल्टे बनाएँगे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ़ रहे और यहाँ पाँच फंदे हम सीधे बनाएँगे। तो देखिए, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। धागे को अपनी तरफ़ ले आएँगे और लपेट कर एक जाली डाल देंगे। दो फंदे उल्टे। अब यहाँ बीच में तीन फंदे का एक कर देंगे, फिर से दो फंदे उल्टे बनाएँगे। धागा अपनी तरफ़ रहे और लास्ट में देखिए ये तीन सीधे, एक, दो और ये तीन, और ये वाले दो फंदे उल्टे बना देंगे। अब आज ये इसकी आठवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। आठवीं सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए। नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है। अब नौवीं सिलाई को ध्यान से देखिए। पहले दो फंदे उल्टे बनाएँगे, एक और ये दो। फिर धागे को पीछे ले जाएँगे और यहाँ देखिए चार फंदे सीधे हो जाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागे को अपनी तरफ़ ले आएँगे और लपेट कर एक जाली डाल देंगे। अब एक फंदा ये उल्टा बनाएँगे और ये तीन फंदे एक साथ लेकर तीन का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ़ ही रहे, एक हम ये उल्टा बनाएँगे। अब देखिए यहाँ पर हमें जाली डालनी है तो धागे को अपनी तरफ़ रखेंगे और सात फंदे सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब धागे को अपनी तरफ़ ले आएँगे और लपेट कर एक जाली डाल देंगे। अब एक फंदा उल्टा, इन तीन फंदे का यहाँ एक फंदा कर देंगे। अब ये एक फंदा उल्टा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़ रहे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार, और लास्ट के दो फंदे उल्टे हो जाएँगे। नौ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आज ये इसकी दसवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। दसवीं सिलाई को उल्टी साइड से पूरा उल्टा उल्टा बुन लेंगे। दस सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। ग्यारहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। ग्यारहवीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए, दो फंदे ये उल्टे बनाएँगे, धागे को पीछे करेंगे और ये पाँच फंदे सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पाँच फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ़ ले आएँगे और लपेट कर एक जाली डाल देंगे। अब ये वाले तीन फंदे एक साथ लेंगे और तीन का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। अब धागा अपनी तरफ़ रहे और बीच में देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ फंदे सीधे बनाएँगे। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे और लपेट कर एक जाली डाल देंगे और ये तीन फंदे एक साथ लेंगे और तीन का एक बना देंगे। धागा अपनी तरफ़ रहे और लास्ट के पाँच फंदे देखिए ये सीधे हैं, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच और ये वाले दो फंदे उल्टे हो जाएँगे। ग्यारह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं, बारहवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। तो इस सिलाई को पूरा उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से बारह सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। यही बारह बारह सिलाइयाँ इसमें बार बार रिपीट करनी है तो आपका इस तरह से ये सुंदर सा डिजाइन बनता चला जाता है। अगर आप Scalloped Border बनाना चाहती हैं तो इस तरह से ये तीन डिजाइन आप इसमें लगातार बना सकती हैं। उसके बाद इसमें आप ऊपर कोई और डिजाइन भी अप्लाई कर सकती हैं। और अगर पूरे कार्डिगन में, जैकेट में ये डिजाइन बनाना हो तो ऐसे ही इनको रिपीट करते जाना है। तो चलिए नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग बता देती हूँ ताकि आगे रिपीट करने में आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग है और पहली सिलाई है, तो पहली सिलाई सीधी साइड से पूरी उल्टी बनेगी। तो ये देखिए धागा अपनी तरफ कीजिए और पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट बार की इसकी पहली सिलाई सीधी साइड से हमने पूरी उल्टी बना ली है। दूसरी सिलाई उल्टी साइड से, फिर आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए। दो सिलाई कंप्लीट हो गई है, तीसरी सिलाई है और सीधी साइड है। जैसे हमने यहाँ से तीसरी सिलाई बनाई, ठीक ऐसे ही अब यहाँ से शुरू हो जाएगी। तो चलिए एक ये सिलाई और आपको बनाकर दिखा देती हूँ। एक और ये दो फंदे स्टार्टिंग में उल्टे बनाएँगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ ले आएँगे, लपेट कर एक जाली डाल देंगे और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार, और यहाँ तीन फंदे का एक करेंगे। तो देखिए ये जो तीन का एक करना है ये बिल्कुल इसके बीच में आएगा। तो ये तीन फंदे का एक करेंगे, फिर चार उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ रहे, देखिए ये वाला इसका बीच का फंदा है, इसके दोनों साइड जाली हो जाएगी। इसे हम सीधा बनाएँगे तो यहाँ जाली आ गई। धागा अपनी तरफ ले आएँगे, लपेट कर एक जाली डाल देंगे और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। अब फिर से तीन का एक करेंगे, आप देख सकते हैं बिल्कुल बीच का फंदा आया है। और तीन का एक करने के बाद फिर चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए लास्ट में धागा अपनी तरफ़ करेंगे और इस एक फंदे को सीधा बना देंगे तो यहाँ जाली आ गई और लास्ट में दो फंदे उल्टे हो जाएँगे। उल्टी साइड की सिलाई फिर इसकी पूरी उल्टी बनेगी। ये जो बारह सिलाइयाँ मैंने पूरी बनाकर दिखाई, इन्हीं को बार बार रिपीट करते जाना है तो आपका इस तरह से ये प्यारा सा डिजाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.